हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? चलिए शुरू करते हैं ई क्लासेस। स्टूडेंट्स, आज NCERT book science class eighth और चैप्टर है 11। मेरा टॉपिक है Force and Pressure। हम क्लास सेवेंथ में आ, कुछ मूवमेंट के बारे में स्टडी किए थे और मूवमेंट के बारे में स्टडी करने के बाद ये भी जाने थे कि कोई भी बॉडी में हम मूव करवा सकते हैं, उसमें फास्ट या स्लो कर सकते हैं, उसके डायरेक्शन बदल सकते हैं, है कि नहीं? तो ये सारे प्रोसेसेस जो हम करते हैं उसमें ऐसा क्या होता है? कभी आप वांडर नहीं हुए कि जो भी बॉडी है, जो भी चल रही है, उसमें हम क्या करते हैं कि उसकी डायरेक्शन बदल जाता है? ऐसा क्या कर देते हैं कि अगर फास्ट है तो स्लो और स्लो है तो फास्ट हो जाता है? इन सब के बारे में कभी आपने सोचा नहीं? चलिए कुछ और देखते हैं कि जैसे कि यहाँ पे देखिए ये कुछ प्लेयर्स हैं कि फुटबॉल में मूवमेंट कैसे होती है, गोलकीपर कैसे बॉल को स्टॉप कर देता है और हॉकी प्लेयर किस तरह से डायरेक्शन चेंज कर देता है किसी बॉल का। अगर हम किसी क्रिकेटर की बात करें जो बैट्समैन है वो बॉल को अपने बैट से इतना फास्ट जो किक करता है, अपने मतलब मारता है, तो उसको किस तरह से कोई फील्डर रोक लेता है। मतलब बॉल जो मारा गया तो वो बहुत मूव तेजी फास्ट मूवमेंट होती रहती है, उस समय कैसे किस तरह से रोक लिया जाता है। इन सारी चीजों को अगर हम देखें कि किसी भी ऑब्जेक्ट में फास्टर, स्लोअर या डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो ऐसे में हम एक ही चीज कह सकते हैं कि यहाँ पे हम फोर्स अप्लाइड कर रहे हैं। क्या कह सकते हैं कि इन सब चीजों में फोर्स अप्लाई कर रहे हैं बॉल में। कैसे कि अगर किक करना है तब भी फोर्स अप्लाई करेंगे, पुश करना है, थ्रोन करना है या फ्लिक्ड करना है, इन सब जगहों पे हमारा फोर्स अप्लाई हो रहा है। तो इस चैप्टर में हम फोर्स के बारे में स्टडी करेंगे कि ये जो किसी भी चीजों में मूवमेंट ले आ देना, डायरेक्शन बदल देना, स्लो को फास्ट, फास्ट को स्लो में कन्वर्ट कर देना, ये सारी चीजें को जो हम फोर्स कह रहे हैं, ये एक्चुअली कैसे होती है, क्या होती है, इसका, इसका फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, इसका फिजिक्स में क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीजों का स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स। मैं Pankaj Shukla आपको अपने साइंस क्लासेस की वीडियो में welcome करता हूं। चलिए कंटिन्यू होते हैं।
Force, a push और a pull. Action like picking, evening, uh, opening, shutting, kicking, hitting, lifting, flicking, pushing, pulling, ये सारी जो एक्शन है, यानी कि हमें कुछ चीजों को पकड़ना हो, ओपन करना हो, शट करना हो, किक करना हो, हिट करना हो, लिफ्ट करना हो, फ्लिक करना हो, पुश करना हो या पुल करना हो, ये सारे एक्शन में हम क्या करते हैं? Use to describe certain task, इन्हीं को हम प्राय, अ, यूज करते हैं, मतलब इनका, अ, को डिस्क्राइब करना है। ये सारे जो टास्क हैं, each of these action usually result in some kind of change in the state of the motion of an object. Can this term be replaced with one or more term? तो ये जो, अ, स्टेट ऑफ मोशन किसी भी, अ, ऑब्जेक्ट का हम चेंज करते हैं, ये सारी चीजें करके, पिक करके या ओपन करके, शट करके, किक करके, हिट करके, तो ये सब क्या है, इनको हम क्या कोई ऐसा टर्म दे सकते हैं फोर्स के अलावा? इन सब के बारे में हम स्टडी करेंगे। इन प्लेयर्स को आप ध्यान से देखिए। प्लेयरिंग में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है इस हमारे फिजिकल प्रॉपर्टीज का, फिजिकल, अ, टर्मिनोलॉजी का, जिसका नाम है फोर्स। एक एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी में थोड़ा सा ये, अ, मिट गया है, बुक है, लेकिन इसमें आपको ये दिख रहा है कि बहुत सारे एक्टिविटी हैं, जैसे कि opening a drawer, moving a load cart, a cricket ball by a batsman, a football, uh, played taking a, uh, ठीक है। तो ये सारी चीजों में यहाँ पे है कुछ ऑप्शंस, जैसे लिफ्टिंग, पुलिंग और action can be grouped as, मतलब ग्रुप में एक्शन हो रहा है या अकेले हो रहा है, पुश हो रहा है कि पुल हो रहा है, ये आप फिल करेंगे तो आप, अ, इसमें बहुत सारी चीजों का इंपॉर्टेंस और इस, अ, फिजिकल क्वांटिटी का आपको पता चलेगा। फिलहाल हम कंटिन्यू होते हैं और देखते हैं। Do you notice that each of the action can be grouped as a push or pull? प्रत्येक जो एक्शन हो रहा है, जो भी आप नोटिस किए हो, तो can be grouped as a push or pull both. इन सबको हम एक कंबाइंड वर्ड में यही कह सकते हैं कि या तो ये पुश किया जा रहा है या तो पुल किया जा रहा है। हम बहुत सारे जो भी एक्शन करते हैं इन सब में सिर्फ हम दो ही टर्मिनोलॉजी यूज कर सकते हैं, जिसमें या तो पुश होगा या तो पुल होगा किसी भी ऑब्जेक्ट में। ठीक, can we infer from this that to move an object it has to be pushed or pull. तो ये जो भी ऑब्जेक्ट में मूविंग कर रहे हैं या किसी भी ऑब्जेक्ट में हम मूविंग करते हैं उनके uh, किसी भी डायरेक्शन में, किसी भी uh, उनके मूवमेंट में, तो इन सब में सिर्फ हम पुश और पुल ही करते हैं। In science a push or a pull on an object is called a force. Science के लैंग्वेज में, साइंस की भाषा में हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर पुश करते हैं या पुल करते हैं उसको हम फोर्स कहते हैं। Thus we can say that the motion imparted to object was due to the action of a force. When does a force come into play? Let's find out. तो हम यही कह सकते हैं कि जो मोशन है उसमें जो भी चेंजेस वगैरह आते हैं, जो भी एक्शंस होते हैं वो फोर्स के द्वारा होते हैं और क्या-क्या हो रहे हैं चलिए हम उनको स्टडी करते हैं। स्टूडेंट्स ध्यान से देखिएगा इन सारे एक्शन को। देखिए, a man standing behind a stationary car. Stationary car का मीन्स होता है रुकी हुई कार। तो एक इंसान रुकी हुई कार के पीछे खड़ा हुआ है। यहां पे देखिए, who is pulling whom, कौन किसको खींच रहा है। सेकेंड, यहां पे a car being pushed by a man, एक मनुष्य के द्वारा कार पुश किया जा रहा है। Who is pulling whom, कौन किसको खींच रहा है। ध्यान से देखिएगा, एक ये बैल है और एक इंसान है, एक दूसरे को खींच रहे हैं। Who is pushing whom, कौन किसको पुश कर रहा है। ये फाइटिंग के समय ऐसा हो सकता है या प्लेइंग के समय ऐसा हो सकता है। Force, forces are due to an interaction. ध्यान दीजिएगा, जो भी फोर्सेस होते हैं वो इंटरेक्शन से होते हैं। फोर्सेस कैसे होते हैं? Due to an interaction. चलिए जानते हैं ये इंटरेक्शन क्या है। Suppose a man is standing behind a stationary car, will the car move due to his presence? Suppose the man now begin to push the car, that is, he applied a force on it, the car may begin to move in Direction of the applied force. Uh, note that the man has to push the car to make its move. देखिए, सपोज करिए कि कोई एक कार है जहां जिसके जस्ट पीछे कोई एक इंसान खड़ा हुआ है, तो क्या कार मूवमेंट करेगी? नो। जब खड़ा है, स्टैंडिंग पोजीशन पे है, तो थोड़ी मूवमेंट करेगी? कभी नहीं। तो जब उस कार में वो फोर्स अप्लाई करेगा पीछे खड़ा होने वाला बच्चा, तो उस समय क्या होगा, कार मूव करना शुरू कर देगी। इसी तरह थ्री वीडियोस और आपको दिखा रहे हैं। दो गर्ल्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे दो लेडीजें हैं और यहाँ पे एक गाय के साथ एक इंसान है। देखो तीनों की तीनों वीडियोस में क्या हो रहा है। Three situation that may be familiar to you, आप इन तीनों से फैमिलियर हो। Can you decide who is pulling and who is pushing in these cases? Both the girls appear to push each other while the pair of girls in are trying to pull each other. Similarly, the cow and the man. यानी कि दोनों गर्ल्स या दोनों लेडीज या दोनों काऊ और मैन एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं। तो the cow, अच्छा, appear to pull each other, एक दूसरे से खींची खींचा कर रहे हैं यानी पुल कर रहे हैं। The girls in the two situation shown there, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, तो shown here are applying force on each other, एक दूसरे के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। सो, ये ट्रू है कि एक दूसरे को पुल किया जा रहा है, चाहे ये बच्ची हो, चाहे वो लेडीजें, या फिर ये गाय और वो इंसान। From this example, we can infer that at least two objects must interact uh, for a force to come into play. इस एग्जाम्पल से हम ये क्लियर कर सकते हैं, ये कह सकते हैं कि जब कभी कोई फोर्स अप्लाई होता है तो वहाँ पे दो आ, मतलब दो ऑब्जेक्ट का इंटरेक्ट होना जरूरी है। Thus an interaction of one object with another object result in a force between the two object. दो ऑब्जेक्ट के बीच में फोर्स तभी लगेगा जब दो ऑब्जेक्ट के बीच में इंटरेक्शन होगा।
सो कंटिन्यू करते हैं exploring force. Let's try to learn more about forces. Forces के बारे में और बहुत सारी चीज़ें चलिए जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे ध्यान से देखिए, दो लोग मिलके किसी को, किसी एक बड़ी बॉडी को पुश कर रहे हैं और यहाँ पे एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे हैं। हैव यू एवर सीन, कभी आपने सुना होगा tug of war. Tug of war एक गेम है जिसमें दो टीम होती है और एक दूसरे को क्या करती हैं, खींचती हैं किसी रस्सी से, अपोजिट में, अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे को खींचती हैं। देखिए ये है टग ऑफ वार, ध्यान से देखिएगा। The rope may not move if the two team pull at it with equal forces. अगर दोनों टीम एक दूसरे को इक्वल फोर्सेस का यूज कर रही हैं तो ये मूव नहीं होंगे, क्योंकि इधर भी थ्री इधर भी three. Rope in their direction. Sometimes the rope similarly does not move. It is, uh, is it not similar to the situation shown, uh, जैसा कि पीछे दिखाया गया था उस तरह की सिमिलर सिचुएशन तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन the team that pulls harder that is applied, मतलब यहाँ पे ये कर रहा है कि जो टीम ज्यादा हार्डर अप्लाइड फोर्स करेगा, यानी फोर्स जो ज्यादा अप्लाई करेगा उसके ठीक उसी की तरफ ये मूवमेंट शुरू हो जाएगा। What do you these example suggest about the nature of the force? किस नेचर, फोर्स के नेचर से आप, मतलब ये एग्जाम्पल को देख के फोर्स का नेचर क्या समझ रहे हैं? यही कि force applied on an object in the same direction add to one another. Now recall that, recall what happened when you, uh, and your friend push a heavy box in the same direction. तो इससे आप क्या समझते हो? उसी तरह यहाँ भी देखिए, तो यहाँ हम यही डिसाइड कर, यही, अ, डिफाइन कर सकते हैं कि जब दो फोर्स एक दूसरे के अपोजिट अगर लगता है तो दोनों फोर्स के डिफरेंसेस जो होते हैं, जिस टीम की तरफ ज़्यादा फोर्स लगेगा तो उससे, अ, वो अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए, अब ये बड़ा बॉक्स है, हो सकता है कि बड़ा बॉक्स, अ, अ, यहाँ पे डबल लोग लगे हैं तो बड़े बॉक्स को खिसका रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अगर एक दूसरे के अपोजिट में लगाएँगे तो बॉक्स किधर जाएगा, जिस साइड ज़्यादा, अ, ज़्यादा फोर्स अप्लाई होगा उधर ही ये मूवमेंट हो जाएगा। What did you observe in activity, ये इस एक्टिविटी से आप क्या ऑब्जर्व किए हैं?
यही कि अगर हम अपने उसमें पीछे वाले में टग ऑफ वार में देखें तो यहाँ भी क्या होता है कि अगर दोनों तरफ इक्वल डायरेक्शन लग रहा है तो कोई मूवमेंट नहीं होगा। जब कभी किसी एक तरफ डायरेक्शन ज़्यादा लगता है तभी मूवमेंट उसमें संभव है। सो हम ये कह सकते हैं कि we learn that a force could be larger or smaller than the other or equal to each other. The strength of a force is usually expressed by the by its magnitude. इस, इसको हम किसी मैग्नीट्यूड से ही एक्सप्रेस कर सकते हैं। We have also to specify the direction. हम मैग्नीट्यूड के साथ स्पेसिफाइड डायरेक्शन को भी बताएंगे कि किस डायरेक्शन में हमें फोर्स लगाना है। Also if the direction or magni or the magnitude of the applied force changes, its effect also change. अगर हम इसके मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को बदल देते हैं तो हमेशा इसमें चेंजिंग आ जाएगी। A force can change the state of motion. इस फोर्स में हम किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट ऑफ मोशन को चेंज कर सकते हैं। चलिए कुछ डायग्राम दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, बॉल को जब तक हम क्रिकेट के समय पुश नहीं करते तो उसमें क्या होता है, तब तक वो रेस्ट पोजीशन पे होती है और रेस्ट पोजीशन पे किसी भी ऑब्जेक्ट की जो मूवमेंट होगी वो जीरो होगी। यहाँ पे टायर को देखिए, एक बच्चा कंटिन्यू अगर रिपीटेडली टायर को पुश करता जाएगा तो क्या होगा, मूवमेंट लगातार फास्टर से फास्टर होती जाएगी। You might recall similar situation, for example, while taking a penalty kick the football. Football में किस तरह से किक किया जाएगा, वहाँ पे प्लेयर्स अपोजिट में किस तरह से आ, उसमें अप्लाइड फोर्स लगाएंगे। जब तक उस पर कोई हिट नहीं किया जाता तब तक the ball was at rest, so its speed was zero. उस समय तक जब तक बॉल में कोई हिट नहीं किया जाता, बॉल का बॉल की जो स्पीड होती है वो जीरो होती है। और उसमें जो फोर्स, जब भी फोर्स लगाया जाता है तो उसी समय मूवमेंट होती है। बहुत सारे एक्शन हैं जो हमारे प्लेइंग गेम में होते हैं, जैसे कि गोलकीपर का अपना खुद का एक्शन और क्रिकेट में एक्शन, बॉल में एक्शन। इन सारी सिचुएशन को देखते हुए these observation suggest a force applied on an object may change its speed. तो हम फोर्स अप्लाइड करके हम किसी भी ऑब्जेक्ट की आ, को चेंज कर सकते हैं, उनकी डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं।
If the force applied of on the object is in the direction of its motion, the speed of object increase. अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन में Force अप्लाई करेंगे, जैसे कि यहाँ टायर थोड़ा सा कंटिन्यू रखो और लगातार Force अप्लाई करते जाओ तो क्या होगा, उसके मूवमेंट में फास्ट होगा, यानी इंक्रीजिंग होगी। अगर उसके डायरेक्शन के अपोजिट हम कोई भी Force अप्लाई करते हैं तो उसका जो मूवमेंट होगा वो स्लो हो जाएगा, यानी डिक्रीज होगा, स्पीड उसकी डिक्रीज हो जाएगी। सो, हर एक हमारे एक्शन पे जो भी गेम वगैरह में खेला जाता है तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, Force अप्लाई करते हैं, चाहे वो वॉलीबॉल हो, वॉलीबॉल प्लेयर में भी हो या फिर क्रिकेट प्लेयर में हो। So due to the application of a force, can you give a few more example of this kinds? Students, यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप Force में अप्लाई कर सकते हो, Force में यूज़ कर सकते हो। सो कंटिन्यू रखते हैं। A change is change in either the speed of an object or its direction of motion or both is described as a change in its state of motion. Thus, a force may bring a change in the state of motion of an object. हम ये कह सकते हैं कि एक जो Force हम अप्लाई करते हैं किसी भी मोशन होते हुए, मोशन के स्टेट ऑफ मोशन में या किसी भी ऑब्जेक्ट में, हम उनके मोशन को चेंज कर सकते हैं। A force can change the shape of an object. बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जिसमें हम किसी भी ऑब्जेक्ट के अपना मोशन लगा के, अपना Force लगा के अप्लाई करके उसके शेप में चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर आटे को देखो, वाटर लगा के, वाटर डाल के उसमें गुथते हैं तो वाटर गुथते हैं और वाटर को डिफरेंट डिफरेंट शेप में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी भी ऐसी चीज़ें जो कि नॉर्मल चीज़ों की बनी हुई है, अगर उसमें हम बैठ जाते हैं तो उसकी शेप या डायरेक्शन चेंज हो जाती है। ठीक है, इसके अलावा कोई रबर बैंड देखिए, रबर बैंड को हम खींच के या पुल करके या पुश करके हम उसके डायरेक्शन में चेंज कर सकते हैं। A plastic और metal scale place between two bricks, अगर हम किसी प्लास्टिक या मेटल की जो स्केल आती है उसको हम तोड़ करके उनकी शेप और साइज में चेंजिंग कर सकते हैं। सो, हम पिछले बहुत सारे एक्टिविटी को देख करके कि इसमें किस तरह का चेंजिंग हो रहा है। Force अप्लाई करके हम एक बॉल को, जो कि फूली हुई बॉल को प्रेस करके उसमें अपने हाथों से प्रेस करके उसके शेप में चेंज कर सकते हैं। तो शेप में जब चेंज करेंगे तो क्या होता है? When roll to make a chapati, जब आप चपाती बनाते रहते हो तो चपाती को रोल करके पुश करते हो बेलन से और उसमें चेंजिंग शेप में चेंज कर सकते हो। What happen when you press a rubber, किसी रबर को आप प्रेस करते हो तो क्या होता है? ठीक है, in this example you saw that application of force of an object may change its shape. हम ये कह सकते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट में जब हम Force अप्लाई करते हैं तो उनके शेप में चेंजिंग कर सकते हैं। Having performance all the above activity, यो सारी एक्टिविटी से हम यही क्लियर कर सकते हैं, कंक्लूज कर सकते हैं, कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर मूव है, मूव है तो रेस्ट में, रेस्ट है तो मूव में हम कर सकते हैं, यानी उसके मूवमेंट ले आ सकते हैं उस ऑब्जेक्ट में। स्पीड जो है किसी भी ऑब्जेक्ट की उसको हम चेंज कर सकते हैं। मे चेंज the direction, हम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट में डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। May bring about a change in the shape of an object, किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप को हम चेंज कर सकते हैं। May cause some or all of these effects, ये सारी की सारी कॉजेस जो हैं ये हम अपने अप्लाइड Force से ही कर सकते हैं। While a force may cause one or more of these effects, it is important to remember that none of these action can take place without the action of a force. मतलब कोई भी ऐसा एक्शन जो बिना अप्लाइड Force के नहीं हो सकता। Thus an object cannot move by itself, कोई भी ऑब्जेक्ट अपने से मूव नहीं कर सकती। It cannot change speed by itself, किसी भी ऑब्जेक्ट की जो स्पीड होती है अपने से चेंज नहीं हो सकती। It can not change direction by, it can not change direction, मतलब कि किसी की भी डायरेक्शन उस बिना किसी मूवमेंट, बिना किसी अप्लाइड Force के चेंज नहीं हो सकती। And its shape can not change by itself, उनकी जो शेप है वो भी चेंज नहीं हो सकती। इस सबसे हम यही कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो Force होता है वो पुश और पुल करके हम उसमें Force अप्लाई करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट में, ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन, ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन के साथ उसमें उसके शेप, साइज वगैरह में चेंजिंग ले आ सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आज हमारा ये फर्स्ट पार्ट है। सेकेंड पार्ट में हम जानेंगे कॉन्टैक्ट Force और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस। सो आज के लिए इतना ही। आप हमारे वीडियोस को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। Thanks for watching.